दोस्तों, कोठे, मुजरे, वैश्यवृत्ति और देह व्यापार में अक्सर स्त्रियों को देखा जाता है। आज भी पूरी दुनिया के कोने में भले खाने को ना हो, लेकिन वेश्यावृत्ति वहाँ जरूर होगी। स्त्रियों का लेन देन तो लाजमी है, वो सदियों से चला आ रहा है। लेकिन जिस तरह से स्त्रियों की खरीद फिरौती होती है सिर्फ जिस्म की पूर्ति के लिए, ठीक वैसे ही मर्द जात को भी खरीदा जाता है। इनकी भी बोलियां लगती हैं, मर्दों का भी बाजार लगता है और आज भी कुछ जगहों पर चुपके से मर्दों की बोली लगाई जाती है, जहां पर हाई प्रोफाइल वीमेन्स आती हैं और अपने जिस्म की आग बुझाने के लिए मर्द को अपने साथ ले जाती हैं, बदले में उन्हें मुंह मांगी कीमत दी जाती है। दोस्तों, अगर आपको लग रहा हो कि वेश्यावृत्ति में ये मर्दों का बाजार आज सजा है या फिर आज से थोड़े समय पहले ही सजा है, तो जनाब आप गलत हैं और आपकी जानकारी अधूरी है। आपको बता दें कि मर्दों का बाजार आज से नहीं बल्कि प्राचीन समय से सजता आ रहा है। हाँ, वो बात अलग है कि अब इसको मॉडर्न तरीके से देखा जाने लगा है और पहले ये काम गुपचुप तरीके से होता था। चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि आखिर इसकी शुरुआत कब हुई। दोस्तों, इसकी शुरुआत हुई थी इक्यावन ईसा पूर्व में, जब Egypt का साम्राज्य अपनी ताकत की चरम सीमा पर था और यहीं पर एक रानी थी जिसे हम Cleopatra के नाम से जानते हैं। Cleopatra ने मिस्र में पहली बार मर्दों का बाजार लगाया था। असल में मिस्र साम्राज्य में औरतें बहुत ताकतवर थीं। ऐसा उदाहरण दिया जाता है कि मिस्र साम्राज्य की औरतें ही वो आखिरी औरतें थीं जो कि दुनिया में सबसे ताकतवर थीं। उसके बाद हमेशा औरतों को दबाया जाने लगा। Cleopatra ने मर्दों का बाजार बीच चौराहे पर लगाए जाने का आदेश दिया था, जहां पर एशिया, अफ्रीका, यूनान, मैसेडोनिया और चीन जैसे देशों के आदमी अक्सर मौजूद रहते थे। ये वही आदमी होते थे जो काम की तलाश में अपना घर बार छोड़कर निकलते थे और फिर इन्हें जबरन दास बना लिया जाता था और फिर ये हमेशा के लिए दास ही बने रह जाते थे और इससे ये कभी उभर नहीं पाते थे। पुराने समय की बात करें तो उस समय सिर्फ रानी को इस चीज की छूट थी, या फिर रानी के अलावा जो एक दो और सत्ता में मजबूत स्त्रियां थी उन्हें इस चीज की छूट थी। मतलब आप इस चीज को कह सकते हो कि उस समय अय्याशी अपने चरम पर थी। आपको बता दें कि मिस्र के इस बाजार में पहले जिस्म को संतुष्ट करने के लिए मर्द मिलते थे, लेकिन वो मर्द सिर्फ Cleopatra खरीद सकती थी। उसके बाद Egypt में कई महिला व्यापारी और अधिकारी महिलाएं ऐसी थी जो कि इन मर्दों को खरीदना चाहती थी लेकिन नहीं खरीद सकती थी क्योंकि वहां पर यह कानून था। इसके लिए Egypt महल की कुछ महिला अधिकारियों ने Cleopatra से बात की कि उन्हें अपने घर के कामों के लिए नौकरों की जरूरत पड़ती है, तो अगर आप कहें तो हम इन आदमियों को नौकरी पर रख सकते हैं, जिससे इन्हें भी काम मिल जाएगा और हमारे घर में भी नौकर आ जाएंगे। Cleopatra ने इस पर अपनी हामी भर दी और मिस्र के बाजार से मर्दों की जो भीड़ थी वो भी खत्म होती गई, क्योंकि एक एक औरत अपने घर में दो दो और तीन तीन मर्दों को एक साथ ले जाने लगी। उस समय पर यहाँ पर अफ्रीकन आदमियों की बहुत तलाश थी। ये सिलसिला काफी लंबा चला। उसके बाद यूनान देशों में भी एक बाजार लगने लगा जिसमें भारतीय मर्दों की बहुत मांग रहती थी, जिसकी वजह से यहाँ पर काफी मात्रा में भारतीय आकर बसने लगे थे, क्योंकि अक्सर राजसी महिलाएं इन मर्दों की मांग करती थी और मर्दों को अपने बिस्तर पर लेकर जाती थी।
और उसके बदले में मर्दों को जेवरात और मुद्राएं देती थी। हालांकि ये सब यहाँ पर इतना आसान नहीं होता था, क्योंकि ये औरतें खरीदे हुए मर्द के साथ हैं। ये बात अगर फैल जाती थी तो बड़ा बवाल हो जाता था, इसलिए ये सब काम चोरी चुपके से होता था। लेकिन अक्सर करके मर्द वहीं खुलेआम बेचे जाते थे जहां पर स्त्रियों का शासन था, इसलिए कुछ खास बवाल नहीं होता था। बस मर्द के साथ पकड़े जाने वाली स्त्री की बदनामी होती थी और इतिहास गवाह है कि बड़े आदमी को कभी भी बदनामी से डर नहीं लगा है और यही कुछ पहले भी होता था। दोस्तों, ये एक चलन था जो कि अब वहां पर चल चुका था, क्योंकि पहले सत्ता की भूख में स्त्रियां सब कुछ छोड़कर आगे बढ़ जाती थी और शादी नहीं करती थी, अपने राजपाट को आगे बढ़ाती थी। और जब इस काम में उन्हें सफलता मिल जाती थी तो ये स्त्रियां जो कि अब रानी बन चुकी होती थी, अब रोज रोज किसी न किसी मर्द को अपनी भूख मिटाने के लिए बुलाती थी। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि महल के किसी सैनिक या फिर वजीर को कभी इन कामों का मौका नहीं मिलता था, क्योंकि रानी को अक्सर इस बात का डर रहता था कि अगर उसने किसी सैनिक या वजीर को रात में अपने पास बुलाया तो वो रानी की जरूरत तो पूरी कर देगा, लेकिन आगे चलकर वो रानी को धोखा दे सकता है और उसकी हत्या भी कर सकता है और सत्ता को अपने हाथों में ले सकता है। इसलिए रानी अपने महल के सैनिकों और वजीरों को अपने से दूर ही रखती थी। इसके अलावा भी कई कारण होते थे जिनकी वजह से रानी के सत्ता में आने के बाद वो सैनिकों और वजीरों से किनारा कर लेती थी और चुपचाप से किसी अच्छे दास को खरीदती थी और अपने मन के अनुसार उसके साथ कुछ भी करती थी। अब आप ये सोच रहे होंगे कि जब रानी ऐसा करती थी तो किसी न किसी को तो इसकी भनक हो ही जाती होगी। तो दोस्तों, ऐसा नहीं है। असल में जब भी रानी को अपने जिस्म की भूख को मिटाने का मन होता था तो वो अक्सर महल के बाहर अपने सिपाहियों के साथ घूमने लगती थी और कहती थी कि हम देखना चाहते हैं कि हमारी आवाम सही है या नहीं, कहीं उन्हें कोई दिक्कत तो नहीं। और ऐसा कहते हुए रानी अक्सर बाजार से होते हुए निकलती थी। बाजार में वो अक्सर मर्दों की मंडी को देखते हुए चलती थी और उनमें से अगर कोई मर्द उन्हें पसंद आ जाता था तो वो उन्हें अपने पास बुलवा लेती थी और कहती थी कि इसे महल में साफ सफाई के काम में लगा दो या फिर किसी भी काम में लगा दो। और मौका देखते हुए रानी कभी न कभी उसे अपने कक्ष में आने को कहती थी। फिर उसके बाद रानी का मन जब तक होता था तब तक रानी अपने जिस्म को उससे ठंडा करवाती थी। उसके बाद उसे मुंह मांगी कीमत देकर जाने को कहती थी। जब तक रानी का मन होता था तब तक उस मर्द से मजे लिए जाते थे। उसके बाद या तो उसे मरवा दिया जाता था या फिर उसे मुद्राएं और जेवरात देकर देश से बाहर निकाल दिया जाता था। ये चलन मिस्र के साम्राज्य से उठा और फिर कभी खत्म नहीं हुआ। ये प्रथा मिस्र के बाद यूनान और ब्रिटिश साम्राज्य की जकड़ में आई। ब्रिटिशर्स का हाल तो ये हुआ कि वहां पर औरतों ने इस चीज को काफी खुले तरीके से अपनाया और आज यूएसए और ऑस्ट्रेलिया और ना जाने कितने ही देशों में प्लेबॉय का बिजनेस धड़ल्ले से चल रहा है।
अमीर औरतें अक्सर अपने से कम उम्र के लड़कों की तलाश में प्लेबॉय की साइट्स पर उन्हें ढूंढती हैं और अच्छा खासा पैसा उन पर खर्च करती हैं। इनमें कई बार विडो तो कई तलाकशुदा होती हैं, तो कई ऐसी होती हैं जिनके पतियों के पास पैसा तो बहुत है लेकिन उनके पति उन्हें समय नहीं देते हैं, तो फिर वो थक हार कर प्लेबॉय का सहारा लेती हैं। कनाडा, यूएसए और द ग्रेट ब्रिटेन में न जाने कितने ही ऐसे बार्स और पब्स आपको मिल जाएंगे जहां पर आपको पैसा देकर लड़के मिल जाएंगे। अब इसे चलन या फिर फैशन कह लीजिए, वो आपके ऊपर है। ये भारत में भी आ चुका है। दिल्ली, बेंगलोर, पुणे, मुंबई और लखनऊ जैसी ऐसी ही ना जाने कितनी ही बड़ी सिटीज हैं जहां पर बार्स और पब्स में लड़कियां पैसे देकर मनचाहे लड़के खरीदकर उनसे जो मन हो करवा सकती हैं। बेंगलोर में तो कई केसेस ऐसे भी सामने आए हैं जहां पर 35 से 55 के बीच की उम्र की लेडीजें अक्सर पब्स में आकर लड़कों पर पैसे लुटाती हैं और फिर उन्हें अपने साथ अपने फ्लैट ले जाती हैं। दिल्ली में जिगोलो काफी फेमस हो चुके हैं। आपको बता दें कि जिगोलो एक कंपनी है जहां पर किसी भी महिला को पैसों के बदले लड़के मिल जाते हैं। दिल्ली में ये संस्था बहुत फेमस है और आपको बता दें कि दिल्ली के कुछ इलाके ऐसे हैं जहां पर रात में 10 बजे के बाद लड़कियों का नहीं बल्कि लड़कों का जाना मुश्किल हो जाता है। इन इलाकों में लड़के जाने से डरते हैं। दरअसल यहाँ पर औरतों की नहीं बल्कि मर्दों की बोलियां लगती हैं। दिल्ली में ऐसी कई जगह हैं जहां शाम के बाद ही मर्दों का बाजार सजता है। आपको बता दें कि इन्हीं इलाकों को जिगोलो मार्केट भी कहा जाता है, जहां अमीर घरों की औरतें मर्दों को खरीदने आती हैं। जिगोलो मार्केट में मर्दों को मुंह मांगी फीस दी जाती है। ये सब कारोबार रात के 10 बजे के बाद शुरू होता है और सुबह 4 बजे तक चलता है। आपको बता दें कि वैसे तो ये कारोबार छुपकर किया जाता है, लेकिन दिल्ली के कई इलाकों में ये खुलेआम होता है। सरोजनी नगर, लाजपत नगर, पालिका बाजार, कमला नगर और लक्ष्मी नगर बाजार समेत कई इलाकों में रात होते ही मर्दों की बिक्री शुरू हो जाती है। कुछ घंटों के लिए जिगोलो की बुकिंग की कीमत 1800 से 3000 रुपए होती है, तो पूरी रात के लिए 5000 से 8000 रुपए तक में डील फाइनल की जाती है। इस कारोबार को दिल्ली के कई युवा अपना प्रोफेशन बना चुके हैं, तो कई अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए ऐसा करते हैं। आपको बता दें कि ये डीलिंग का काम पूरे सिस्टमेटिक तरीके से होता है। कमाई का 20% हिस्सा बिकने वाले मर्द को अपनी संस्था को देना पड़ता है जिससे वो जुड़ा होता है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मर्दों की पहचान के लिए उनके गले में जिगोलो रूमाल और पट्टे बांध दिए जाते हैं, इससे ही उनकी पहचान होती है। बता दें कि कौन सा लड़का कितना महंगा है ये जिगोलो रूमाल की लंबाई से पता चलता है। और आपको बता दें कि ऐसा नहीं है कि इस बारे में पुलिस को कुछ नहीं पता होता। यहाँ पर होने वाले एक एक काम के बारे में पुलिस को पता होता है, लेकिन पुलिस इसमें कुछ नहीं करती और इसके पीछे का कारण आपको पता ही होगा।
हालांकि जिगोलो को लेकर काफी फ्रॉड भी किया जाता है और कई लड़के इसकी तलाश में संस्था को कुछ ज्वाइनिंग अमाउंट भी पे करते हैं, लेकिन फिर उसके बाद उनके साथ फ्रॉड हो जाता है। जो जिगोलो की ऑफिशियल संस्था होगी, यानी कि जो जिगोलो की ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन होगी, वो कभी भी पहले पैसों की मांग नहीं करेगी। वो आपकी मीटिंग होने के बाद आपके क्लाइंट से पैसा लेगी और उसमें से आपको वो पैसा देगी जिन पैसों की डील आपके साथ उन्होंने पहले ही फाइनल की होगी। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। आज की ये पेशकश आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। जाने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लें। धन्यवाद।